बहुत लोग ऐसे होंगे जिनके यहाँ अब वेडिंग है बट एक बहुत टाइम गैप के बाद वेडिंग है कि उन्होंने अपनी वेडिंग करी थी, अब अपने बच्चों की कर रहे हैं, या फिर उन्होंने अपनी सिस्टर्स की वेडिंग ऑर्गेनाइज करी थी तो अब बहुत सालों बाद की 20 साल बाद 25 साल बाद अब कोई वेडिंग ऑर्गेनाइज करने वाले हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ों में बहुत डिफरेंस आ गया है। आज के इस वीडियो में मैं वो डिफरेंस आपको बताऊंगी, वो मेजर चीज़ें आपको बताऊंगी जिसमें आपको बहुत डिफरेंस देखने को मिलेगा तब से अब में। I am Smita Gupta, I am a wedding planner. हम लोग फोर्टीन फिफ्टीन ईयर से wedding planning कर रहे हैं and we have organise lot of weddings, weddings destination weddings बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। और मैं अपने वीडियोस के थ्रू कोशिश करती हूँ बहुत कुछ लेकर आने के लिए जिससे आपको wedding planning थोड़ा ईजी हो जाए अगर आप खुद से सारी चीज़ें प्लान कर रहे हैं तो। और मेरी खुद की वेडिंग 18 इयर्स पहले हुई थी and there is lot of difference कि तब जो चीज़ें थी और अब चीज़ें, तो डिस्कस करते हैं हम लोग एक एक करके वो चेंजेस क्या हैं जिसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है। सबसे पहला involvement of bride and groom throughout wedding planning, और उसका सबसे बड़ा रीज़न है social media, क्योंकि बहुत सारी पिक्चर्स, बहुत सारी वेडिंग्स, वीडियोस वो लोग social media में देख देख के एक ऐसा प्रिपेयर हो जाते हैं कि उनको लगता है कि यही मेरी ड्रीम वेडिंग है, यही मुझे सब कुछ वेडिंग में करना है। तो उनको इन्वॉल्व होना पड़ता है, जितना भी आपको जो भी फाइनल करना है उस सब में उनका इन्वॉल्वमेंट रहता है। पहले हार्डली कहीं ये होता होगा कि ब्राइड ग्रूम wedding planning में इन्वॉल्व हैं, वेन्यू फाइनल करने में, वेंडर फाइनल करने में, बट आजकल ये कॉमन है और ये कई बार चीज़ों को बहुत ईजी भी कर देता है क्योंकि सारी चीज़ें बहुत सॉर्टेड हो जाती हैं। ये आज की जनरेशन है, कैसे डील करना है, कैसे फाइनल करना है, कैसे एक्सप्लोर करना है, ये उनको बहुत अच्छे से आता है। बट कई बार ये जो involvement of bride and groom है वो कई बार चीज़ें को कॉम्प्लिकेटेड भी कर देता है, जिसमें कि टाइम ज़्यादा लगता है। And second biggest change is the craze of destination wedding. आज के टाइम पे सेवेंटी एट्टी परसेंट लोग जो है वो destination wedding पे ही जा रहे हैं। destination wedding का आजकल ये मतलब नहीं रह गया कि हम बाहर कहीं जाके कर रहे हैं उसी को destination wedding बोलते हैं। आप अपनी सिटी में भी अगर टू नाइट स्टे कहीं पे बुक कर रहे हैं, किसी होटल में अपना घर बंद करके जा रहे हैं, सारे लोग एक साथ रह रहे हैं और सारे इवेंट्स आप उन्हीं दो दिनों में कर रहे हैं, तो वो भी destination wedding, रेजिडेंशियल वेडिंग होता है। तो आजकल उसका क्रेज बढ़ गया है और वो बढ़ने से क्या चेंजेस आ गए हैं, पहले जो रिचुअल्स, जो सेरेमनीज हम घर पे कर लिया करते थे, हल्दी, मेहंदी, तेलबान, भात, इस तरह की पूजा या सेरेमनीज हम लोग घर पे करते थे, वो आजकल म्यूचुअल या पब्लिकली सबके सामने सेलिब्रेट होने लगी है। क्योंकि जब हम destination wedding कर रहे हैं, वहाँ पे स्टे कर रहे हैं, तो हमें कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लग, वहाँ पे करते रहना पड़ेगा और हमें लगता है कि जब हम वहीं पे कर रहे हैं तो सारा कुछ वहीं पे फैलाएं, हम क्यों घर में ये सारी चीज़ें करें। इसलिए ये सारे रिचुअल्स, ये सारी सेरेमनीज भी हमें सबके सामने करनी पड़ती हैं और फिर हमें उसको एक सेलिब्रेशन जैसा करना पड़ता है। हमें उसमें डेकोरेशन भी देखना है, फिर हमें उसमें एंटरटेनमेंट भी देखना है, क्योंकि हमारे सारे गेस्ट होंगे, सब लोग इन्वॉल्व होंगे। तो इस वजह से आपका जो नंबर ऑफ सेरेमनीज हैं जो आपको सारे गेस्ट के साथ करना है वो बढ़ जाती हैं। इसके बाद संगीत, अगर मैं संगीत की बात करूँ तो पहले क्या होता था, यूजुअली संगीत सेरेमनी जिसे हम लेडीज संगीत बोलते हैं, वो होती थी ब्राइड के घर में शादी से पहले। वहाँ पे सारी brides की फ्रेंड, जो भी आपके घर के आसपास की लेडीज़ हैं, वो सारे लोग आते थे और वहाँ पे वही डांस वांस उसी तरह से संगीत होता था। एंड ग्रूम साइड में it took place post wedding, जो हम कहते थे मुंह दिखाई बुलावा। उसमें क्या होता था, जब बहू घर पे आई है तो हम आसपास मोहल्ले की लेडीज़ वगैरह को बुला के एक बुलावा या एक संगीत रखते थे, वो लेडीज़ संगीत होता था। तो आ, कहने का मतलब है कि ब्राइड साइड में वो अलग होता था, ग्रूम साइड में वो अलग होता था। बट आजकल वो संगीत, मुंह दिखाई बुलावा या लेडीज संगीत, वो सब खत्म हो गया है। It's a sangeet night now, एक म्यूजिकल इवनिंग जो सब मिलके करते हैं, म्यूचुअल होता है और बहुत धूम धड़ाका, बहुत डांस फन सब एक साथ करते हैं। तो इसमें एक मेजर चेंज आया है। और संगीत के साथ साथ आफ्टर पार्टी का कॉन्सेप्ट जो कि सबको करना है, जो आज के यंगस्टर्स हैं, जो ब्राइड ग्रूम के फ्रेंड्स हैं, कजन्स हैं, उन सबको करना है after party. After party means sangeet जो कि सारे लोगों के साथ हम कर रहे हैं, और आफ्टर पार्टी जो रात देर तक जगना चाहते हैं, डांस करना चाहते हैं वो मिडनाइट तक, तो उन लोगों के लिए आफ्टर पार्टी होती है। वो हम कोई एक इंडोर छोटी सी जगह लेके वहाँ भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इसके बाद फोटोग्राफी। फोटोग्राफी में आपको बहुत चेंज देखने को मिलेगा। पहले तो क्या होता था, एक स्टिल फोटोग्राफर बुला लिया, एक वीडियोग्राफर बुला लिया, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोग्राफर दो होते थे, जो एक आपका लाइटमैन हो गया, एक कैमरामैन हो गया। अब क्या हो गया, आपकी आठ दस की टीम होती है, क्योंकि अब सिनेमेटोग्राफी चल गई है तो इससे कम टीम में काम नहीं चलने वाला है। और अब आपको फोटोग्राफी में तब से अब में बहुत मेजर चेंज देखने को मिलेगा, इसलिए इसमें भी आपको बहुत टाइम लगने वाला है। कौन सा शॉर्टलिस्ट करें, फिर किसको फाइनल करें, फिर उसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होनी चाहिए, फिर उनकी टीम को कैसे मैनेज करना है, उनको स्टे देना है या उनको फूड देना है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको टाइम लेगा जब आप फाइनल करोगे। इसके बाद मेकअप आर्टिस्ट। मेकअप आर्टिस्ट, पहले मेकअप का मतलब होता था वेडिंग मेकअप, मतलब मेन वेडिंग का मेकअप। आजकल मेकअप का मतलब हो गया है हल्दी मेकअप, मेहंदी मेकअप, संगीत मेकअप, वेडिंग मेकअप। तो इसमें भी पैकेज चल, चलता है, इसमें भी पैकेज चाहिए होता है हमें, और इसमें भी अनलिमिटेड ऑप्शन है, क्योंकि आजकल बहुत सारे फ्रीलांसर मेकअप आर्टिस्ट हो गए हैं जो अपना वैनिटी लेके वेन्यूज़ में विजिट करते हैं और वहीं पे ब्राइडल मेकअप करते हैं दोनों तीनों इवेंट का, जो चीज़ पहले नहीं होती थी। और भी बहुत सारे चेंजेस हैं जो आपको मेकअप और मेकअप आर्टिस्ट में देखने को मिलेंगे। और गेस्ट लिस्ट बनाना तो सबसे डिफिकल्ट टास्क हो गया है, इस पर मैं पहले भी बहुत बार बात कर चुकी हूँ कि अब ये नहीं रह गया है कि जो भी आपके जान पहचान के हैं, जो भी आपके नोन है। पहले तो क्या होता था, जो भी नोन है आपके सिटी में सबको कार्ड चला जाता था और सबको वेडिंग में हम बुला लेते थे। अब क्योंकि destination wedding का क्रेज पड़ रहा है या फिर दो से तीन इवेंट का क्रेज पड़ रहा है, नंबर ऑफ रूम्स भी चाहिए, अकोमोडेशन भी देनी है, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है, स्पेशली destination wedding में आपको गेस्ट लिस्ट अपनी छोटी करनी पड़ती है। And even if it's not destination wedding then also, अगर आप वेडिंग इवेंट में ही बुला रहे हैं कि लोग आ रहे हैं और जा, जा रहे हैं सिर्फ, उसमें भी हमें सोचना पड़ता है, क्योंकि आजकल पर प्लेट कॉस्ट आपका लगता है हर जगह, जो कि आपका अगर ओवरऑल कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा पड़ जाती है अगर आपके नंबर ऑफ गेस्ट ज़्यादा हुए, इसलिए हमें बहुत सोच समझ के इन्वाइट करना पड़ता है, गेस्ट लिस्ट बनानी पड़ती है। And now wedding invites, वेडिंग इनवाइट्स पहले हमने आ, कार्ड प्रिंट कराने होते थे, उसको मैटर दे दिया, कार्ड प्रिंट होकर आ गए, हमने सबको जाके डिस्ट्रीब्यूट कर दिया या कुरियर कर दिया। आजकल इसमें भी बहुत कंफ्यूजन है, आपको पहले सेव द डेट चाहिए, फिर आपको ई इनवाइट चाहिए, उसमें आपको वीडियो फॉर्म में चाहिए, स्टिल फॉर्म में चाहिए, वो आपको देखना है, और प्रिंटेड तो कुछ ना कुछ चाहिए ही होते हैं, तो वो भी आपको प्रिंट कराना है, उसके लिए भी आपको टाइम देना है। तो मतलब हर चीज़ में आपका टाइम ज़्यादा लग रहा है, आपके गेस्ट कम हो गए हैं बट टाइम ज़्यादा लग रहा है हर चीज़ में। फिर डेकोरेशन और केटरिंग या फूड, इसमें तो कुछ भी बताने की ज़रूरत ही नहीं है, आप खुद ही देख रहे हैं, इंटरनेट पे देख रहे हैं, पिक्चर्स देख रहे हैं कि क्या-क्या डिफरेंस आ गया है पहले से अब तक। पहले हार्डली कभी होता होगा कि डेकोरेशन के लिए अलग से मीटिंग्स करी जा रही हैं या हम उसमें ऑप्शंस ले रहे हैं फिर हम फाइनल कर रहे हैं, जो कि आजकल होता है। और आजकल डेकोरेशन सिर्फ वेडिंग में ही नहीं चाहिए, जैसे सेम जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था कि हम जब सारे इवेंट पब्लिकली कर रहे हैं तो हमें सब में डेकोर चाहिए, जिसके लिए बहुत सारी मीटिंग्स लगती हैं और बहुत सारा टाइम देना पड़ता है। इसके बाद एंटरटेनमेंट, जिसमें कोई लिमिट नहीं रही है, starting from bride groom entry till pheras, आप कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ एलिमेंट्स एंटरटेनमेंट के रख सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि पहले नहीं या ज़रूरत ही नहीं लगती थी। पहले आपका ब्राइड एंट्री हो रही है तो वही प्लेट में माला लेके आपके जो घर में बच्चियां होती थी हम उनको साथ में वो लेके चलती थी, वही ट्रेडिशनल आपके फैमिली साथ में चलती थी, सिस्टर्स हो गई, भाभी लोग हो गई, तो वही एक एंट्री होती थी, उसमें हमें लगता नहीं कि कुछ ऑप्शंस भी होते थे या दिए जाते थे। बट आजकल आपको पता ही है कि स्टार्टिंग फ्रॉम फूलों की चादर और ये चीज़ कहाँ पे जा रही है, कभी डांस करते हुए आ रहे हैं, कभी गर्ल्स साथ में हैं, कभी हम प्रॉप्स में आ रहे हैं। उसके बाद आप हर इवेंट में इवेंट एंटरटेनमेंट का कुछ ना कुछ प्लान कर सकते हो, इतने ऑप्शंस हैं। फेरे भी अब आपके म्यूजिकल फेरे हो गए हैं, वैदिक फेरे हो गए हैं, आप वो ले सकते हो। तो अब कोई भी लिमिट नहीं है, तो आप अगर प्लानिंग स्टार्ट कर रहे हैं तो बी प्रिपेयर्ड कि आपको इन चीज़ों के लिए भी कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बजट रखना होगा। तो अब जब इतनी सारी चीज़ें हैं तो कोई चाहिए जो इनके ऑप्शंस दे या बताए या एक्सप्लेन करे या फाइनल करे, कोऑर्डिनेट करे, मैनेज करे साइड पे। इसीलिए now comes the trend of event planner, जिसके बिना अब वेडिंग करना बहुत मुश्किल हो गया है। कोई भी wedding planner या इवेंट प्लानर लेना पड़ता है आजकल, अगर आप थोड़ा सा भी बेटर वे में वेडिंग करना चाहते हैं तो। And then comes guest management, जो कि आजकल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। ये पहले का टाइम नहीं है, पहले गेस्ट होते थे जो सारी चीज़ें मैनेज करते थे, जिनको हम रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते थे। आजकल आपको उन्हीं गेस्ट को खुद से मैनेज करना है, उनके लिए टीम रखनी है कि उनको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम ना हो। सब कोई चाहता है कि जितना टाइम वो अपना ब्रेक ले रहे हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ से, उतना टाइम वो एंजॉय करें। आजकल इतना किसी पे टाइम नहीं है जिनको आप wedding planning में इन्वॉल्व कर लो या ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे दो। So be prepared and start planning for this biggest इवेंट आपकी फैमिली का जो भी है। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ कर दीजिए और मेरे और भी वीडियोस देखिए, उनसे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, बहुत सारी टिप्स मिलेंगी। So subscribe my channel, like my videos. अगर आपको लगता है कि जिनके घर में वेडिंग है, जो wedding planning में अभी स्टार्ट कर रहे हैं या कंफ्यूज हैं, उनसे भी आप शेयर कर सकते हो। So it's all for today, thank you, take care, good bye.